Hello everyone, welcome back to Mechtech40। और आज का जो हमारा सेशन है वो हिंदी और इंग्लिश दो लैंग्वेज में रहेगा, ठीक है। ये पहली बार ऐसा हो रहा है जब मैं हिंदी में ले रहा हूँ लेक्चर्स, और जो भी लेक्चर्स हैं इससे पहले वो, वो सारे इंग्लिश में हैं, ठीक है। तो आज हम थोड़ा ऑफ द ट्रैक बात करेंगे। ऑफ द ट्रैक मीन्स क्योंकि हम अभी जो कर रहे हैं हमारा UPSC इंजीनियरिंग सर्विस का जो क्वेश्चन अभी एक एग्ज़ाम हुआ था एटीन्थ अक्टूबर को, तो उसका हम सॉल्यूशन रोज एक एक या दो क्वेश्चन हम देख रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये अभी जो SSC JE exams आ रहे हैं और सीजीएल है, ठीक है, और भी दूसरे PSU के एग्ज़ाम है जैसे आरसीएफएल राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइज़र लिमिटेड, तो इन सब एग्ज़ामों को मद्देनज़र रखते हुए हमने ये आज का सेशन रखा है। और ये सेशन सिर्फ इन एग्ज़ाम के लिए सीमित नहीं है, जो दूसरी SSC की एग्ज़ाम है उन सब एग्ज़ाम के लिए भी है, और RRB की एग्ज़ाम्स जो होती हैं उसमें भी आता है, STATEPCS में भी काफ़ी बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। और ये, ये आज का टॉपिक होगा biosphere reserves in india. और ये जो बायोस्फीयर रिजर्व जो हम यहाँ पे देख रहे हैं अट्ठारह, टोटल 18 biosphere reserve हैं हमारे पास इंडिया में अभी। और ये जो भी यूनेस्को के प्रोटेक्टेड हैं, ये सारे के सारे यूनेस्को के थ्रू प्रोटेक्टेड हैं, ठीक है। तो इस टा-, इसमें क्वेश्चन कैसे बनते हैं, तो सबसे पहले तो होगा मैच द फॉलोइंग, जिसमें बायोस्फीयर रिजर्व का नाम दे दिया जाएगा और स्टेट का नाम दिया जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि बायोस्फीयर रिजर्व दे दिए होंगे तीन चार और उसमें से स्टेट होगा, तो उसको मैच द फॉलोइंग करना होगा कौन सा कौन से स्टेट में है, ठीक है। और या तो ऐसा पूछ सकते हैं कि which of the following is not a biosphere reserve, तो वो भी हमें ध्यान रखना है। और तीसरा क्वेश्चन एक, ए, टाइप होता है कि कौन सा पेयर करेक्ट नहीं है, जैसे बायोस्फीयर रिजर्व और स्टेट का पेयर बना दिया होगा कि जैसे, अ, पन्ना है, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व, तो वो लिख देंगे महाराष्ट्र में, तो वो ऐसे वो पेयर गलत हो गया है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। अब इसमें याद कैसे रखें हम इतने सारे, क्योंकि नेशनल पार्क्स भी हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी हैं, ठीक है, तो उसके लिए भी हम आगे वीडियो बनाएंगे। लेकिन, अ, आज हम बात करेंगे बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। तो ये जो बायोस्फीयर रिजर्व है इसको याद कैसे रखें, तो आज मैं आपको ट्रिक बताऊंगा। वो ट्रिक एक छोटी सी स्टोरी के रूप में होगा, ठीक है। तो वो अगर आप याद कर लेते हैं तो काफ़ी इजी हो जाएगा आपके लिए बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। अगर कुछ बायोस्फीयर रिजर्व आप कर लेते हो तो कुछ उसके रिलेटेड आपके नेशनल पार्क्स भी हो जाएंगे, ठीक है।
तो मैं एक ट्रिक बताने जा रहा हूँ, एक स्टोरी है बेसिकली, ठीक है। तो हम वो स्टोरी सुनेंगे, तो मैं चाहता हूँ कि आप स्टोरी उसको अपने मेमोरी में स्टोर कर लीजिए ताकि एक अच्छे से पूरा फ्लो बन जाए। तो उसके बाद कोई भी क्वेश्चन होगा वो आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो एक सबसे पहले जनरल क्वेश्चन होता है कि इंडिया का सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है। तो इंडिया का सबसे पहला जो बायोस्फीयर रिजर्व है, ये अभी तो, अभी मैंने वो ट्रिक शुरू नहीं की, अभी जनरल क्वेश्चन कुछ जो पूछे जाते हैं, तो वो है सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व नीलगिरी। ओके, तो नीलगिरी क्या है, ये तीन स्टेट के अंदर पड़ता है। एक तो है कर्नाटक, केरला और तमिलनाडु, ये तीनों के ट्राई जंक्शन पे है, ठीक है। और इसमें एक नेशनल पार्क भी है, उसका नाम है साइलेंट वैली नेशनल पार्क। और इसमें एक एंडेंजर्ड स्पीसीज है जो काफ़ी फेमस है, जिसके लिए यहाँ पे प्रोटेक्शन है, उसका नाम है लायन टेल्ड मकाऊ। तो ये कुछ जनरल पॉइंट्स है। और यहाँ पे एक फेमस हिल स्टेशन भी है, ऊटी। आप कई लोग आप गए भी होंगे, मेरे जो व्यूअर्स हैं जो देख रहे हैं उसमें से कुछ लोग गए भी होंगे ऊटी, काफ़ी बढ़िया जगह है, ठीक है। तो ये है कुछ इसके बारे में। और अभी हाल ही में यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज के उसमें इंटेंजिबल हेरिटेज में भी डाला गया है, वो है कंचनजंगा, ठीक है, वो सिक्किम में है। तो हम इसको याद कैसे रखें, ठीक है, इतने सारे हैं कौन सा कौन से स्टेट में। तो मैं एक स्टोरी शुरू करता हूँ, देखिए। तो स्टोरी कुछ इस प्रकार है, एक बार आप ध्यान याद से ध्यान से सुन लीजिए तो पूरा आपको बायोस्फीयर रिजर्व क्लियर हो जाएगा। एक सिमलीपाल करके एक यूनिवर्सिटी है उड़ीसा में, ठीक है, सिमलीपाल यूनिवर्सिटी, क्योंकि इससे एक सिमिलर यूनिवर्सिटी भी है इंडिया में, तो मैंने इसीलिए इसका नाम चुना सिमलीपाल, काफ़ी ठीक है, सिमलीपाल, इसलिए मैंने इसको चुना है क्योंकि एक यूनिवर्सिटी है इसके नाम से मिलते जुलते इंडिया में, तो ये याद करने में आसानी रहेगी। तो एक सिमलीपाल यूनिवर्सिटी है उड़ीसा में है वो, तो ठीक है। तो हमारा पहला बायोस्फीयर रिजर्व हो गया सिमलीपाल उड़ीसा। वो कहाँ में है, कहाँ पे है, उड़ीसा में है। अब वो क्या करती है, टूरिज्म का कोर्स होता है वहाँ पे एक, टूरिज्म दो साल का कोर्स है, बहुत लिमिटेड सीटें हैं भाई उसके अंदर, कंपटीशन काफ़ी तगड़ी है, और उसमें से कुछ सीटें लेडीज़ के लिए भी रिजर्व है, मतलब फीमेल कैंडिडेट्स के लिए भी रिजर्व है, ठीक है। अब उसमें क्या होता है, ऑल इंडिया एग्जाम होता है, कुछ बच्चे सिलेक्ट होते हैं, तो उसमें से एक बच्चा है जिसका नाम है मनस, मानस, मानस करके एक लड़का है, एक मानस करके लड़के का सिलेक्शन होता है जो आसाम में रहता है, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे दूसरा बायोस्फीयर रिजर्व हमें पता चल गया, सिमलीपाल, एक तो उड़ीसा हमने कर लिया और दूसरा मानस। अब और दो लड़के कौन है, देहांग और दिबांग, ये दोनों भाई हैं, देहांग दिबांग, दिहांग और दिबांग, इन दोनों का भी हुआ है। ये लोग अरुणाचल प्रदेश से हैं, ठीक है। तो हमारे तीन नेशनल पार्क हो गए, तो ये तीनों का हुआ है। और जैसे जैसे मैंने बताया था कि कुछ सीटें फीमेल के लिए रिजर्व है, तो उसमें कंचन करके एक लड़की है, ठीक है, उसका भी हुआ है, वो सिक्किम की रहने वाली है कंचन, ठीक है, तो वो भी है। अब और भी कुछ लोग हैं जो साउथ इंडिया से हैं, एक तमिलनाडु से, एक, एक केरला से है, कर्नाटक से है, ठीक है, और भी बहुत सारे, लेकिन उनकी डिटेल्स डिस्क्लोज नहीं हुई है अभी तक, ठीक है। तो अब क्या होता है, जब कोर्स शुरू होता है तो ये लोग अपने अपने घर से बाय ट्रेन और बाय प्लेन आ जाते हैं यूनिवर्सिटी में। ये दिहांग दिबांग कंचन भी आ जाती है, लेकिन गलती से, लेकिन क्या होता है बदनसीबी से कि मनस जो है उसकी ट्रेन छूट जाती है, वो डिब्रूगढ़ रहता है, ठीक है। अब वो डिब्रूगढ़ बेचारे की ट्रेन छूट जाती है तो अब क्या करेगा, उसको दूसरी ट्रेन जो डाइवर्जन वाया होके आती है सैखोवा, ठीक है, तो वहाँ से उसको, वहाँ से डायरेक्ट ट्रेन नहीं, उसको सैखोवा होते होते घूमते फिरते फिर उसको, लेकिन पहुँच गया, ठीक है। अब ये पहुँच गया, दो साल का कोर्स है, पहला साल था थियरी, पूरा क्लासरूम में बैठ के पूरा पढ़ा इन लोगों ने। दूसरे साल क्या हुआ, प्रैक्टिकल करना था, तो इनको प्रैक्टिकल में क्या दिएगा, पूरा इंडिया टूर करके आओ और वहाँ के उसके बारे में फिर पूरा रिपोर्ट बनाओ, और फाइनल ईयर में प्लेसमेंट होगा। मतलब फाइनल ईयर में तो आ ही गए थे, लेकिन ये टूर के बाद उनका प्लेसमेंट होगा, ठीक है। तो अभी इन लोगों ने सोचा कि चलो क्यों ना हम क्लॉकवाइज शुरू करते हैं, हम क्लॉकवाइज शुरू करते हैं, ये याद रखना, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसको हम क्लॉकवाइज, जहां हम हैं, मतलब सिमलीपाल में थे वो लोग अभी, ठीक है, देख लो यहाँ से मैं रेड कलर से बता रहा हूँ, ये सब लोग सिमलीपाल में थे, तो बोले कि यहाँ से पूरा हम क्लॉकवाइज घूमेंगे और वापस उसी जगह पे आएंगे, ये उन लोगों का प्लान था, ये काफ़ी मेन पॉइंट था। तो अब इन लोगों ने क्या सोचा, बोले चलो चलते हैं, तो पहले क्लॉकवाइज घूमते हैं, तो ये लोग ऐसे आए, तो यहाँ पे क्या मिला, ग्रेट निकोबार, तो ये ग्रेट निकोबार ये लोग घूमे, ठीक है, तो ये हो गया। फिर उसके बाद आगे क्लॉकवाइज गए तो क्या आया, गल्फ ऑफ मन्नार, तो गल्फ ऑफ मन्नार देखा। अच्छा, ये गल्फ ऑफ मन्नार है वो इंडिया और श्रीलंका को, वहाँ पे कौन सी स्ट्रेट है, गल्फ ऑफ मन्नार है ये, तो वहाँ पे कौन सी स्ट्रेट है जिसका नाम है पाल्क स्ट्रेट, जो इंडिया और श्रीलंका को अलग करती है, और जो बे ऑफ बंगाल और इंडियन ओशन है उसको भी अलग करती है। मैंने एक जो जितना भी वर्ल्ड की जितने भी स्ट्रेट्स हैं उसका मैंने एक सेपरेट लेक्चर बनाया, उसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली हुई है, तो वो भी आप जाके देख सकते हैं, उसमें कैसे कौन सी दो लार्जर वाटर बॉडी को अलग करती है, वो भी मैंने पूरा समझाया हुआ है, ठीक है। तो ये पाक स्ट्रेट है, तो वहाँ गल्फ ऑफ मन्नार घूम लिए। अब इतना घूमे हैं तो भूख तो लगी होगी, तो इन लोगों ने क्या किया कि बोले चलो यहाँ पे जो केरल वाला, केरल वाला जो था उसके वहाँ गए, वहाँ मलाई खाई इन लोगों ने, खाई थोड़ी, वहाँ पे केरल में है नारियल का पेड़ होते हैं, ठीक है, आपने देखा होगा, तो नारियल पानी पिया और ना-, नारियल की मलाई खाई, ठीक है। अब उसके बाद वहाँ से नीलगिरी घूमने गए, ऊटी ऊटी घूमे। अब उस, उन्होंने सोचा कि देखो अभी ये भी है, आंध्र प्रदेश तो रह गया, तो बोले चलो शेषाचलम चलते हैं। तब बोले वो जाएंगे कैसे, बोले चलो चलते चलते ही चलते हैं, देखो काफ़ी नज़दीक है, मैप में दिख रहा होगा, ठीक है, कंपेयर टू अदर एक काफ़ी नज़दीक है, ठीक है। तो बोले पैदल चलते चलते जाएंगे, चलते चलते मतलब चलम, शेषाचलम, वहाँ गए। अब उतने में कहीं टीवी वीवी देख लिया, बोला कुछ दिन तो गुजारो गुजरात में, तो बोले चलो गुजरात चलते हैं। तो सीधा आगे कुछ दिन गुजारने गुजरात में कच्छ। अब कच्छ में लगी इन लोगों को बहुत गर्मी, जोर की गर्मी लगी भैया, बहुत गर्मी पड़ती है कच्छ में। तो अब कच्छ में क्या हुआ, इनको गर्मी लगी, अब तो अब इन लोगों ने सोचा कुछ ठंडी जगह पे चलते हैं ताकि जो भी ये हीट स्ट्रोक लगा है वो रि-, वहां से हम रिवाइव हो जाएं। तो ये लोग सीधा गए cold desert Himachal Pradesh, cold desert गए हिमाचल प्रदेश। अब वहां पे इतनी ठंड लगने लगी कि अब उनको भगवान याद है कि भाई भगवान बचा लो हमें, ठीक है, मतलब और दिन रहे यहाँ पे तो ठंड के मारे मर जाएंगे। तो भगवान को याद किया तो नंदा देवी आ गई, उन्होंने बोला अच्छा ठीक है हमारी शरण में आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं, थोड़े दिन रुको। अच्छा, फिर वहां से थोड़े दिन रुकने के बाद आए सीधा एमपी में। अब इतना दूर चले हैं सिमलीपाल से, इतना घूमते घूमते, तो अब इतना घूमते घूमते क्या हुआ कि कमर में पूरा अचानक से वो थकान की वजह से पूरा कमर में वो चमक पड़ जाती है ना, जैसा हम कहते हैं, और नस चढ़ जाती है जो कहते हैं कभी कभी हम। तो अब वो आ गए, तो ये लोग क्या किए पचमढ़ी में ही रुक गए, वहां पे उन लोगों ने आराम किया, मतलब कमर में लचक आ गई थी, ठीक है, मतलब कमर में मोच आ गई थी, ठीक है। तो उन लोगों ने क्या किया, वहां पे बैठ के पन्ना, आम पन्ना, हम सबने, हम सबने पिया होगा आम पन्ना, खाया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे पन्ना। अब उसके बाद ये लोग गए सीधा सुंदरबंस, ठीक है। अब सुंदरबन से वापिस होते हुए सिमलीपाल आ गए, सुंदरबन देख लिया, बाघ वाघ के फोटो खींच लिए, वापिस सिमलीपाल आ गए। मतलब एक पूरा क्लॉकवाइज घूम लिया, यहाँ से ग्रेट निकोबार, ग्रेट निकोबार से मलाई वालाई खाई, यहाँ से शेषाचलम से फिर कच्छ, गर्मी लगी तो कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश, वहाँ से नंदा देवी, एम, एमपी में आते वापिस, ठीक है। अब फिर से मैं बता रहा हूँ कैसे क्या किया इन लोगों ने, ठीक है। अब इसमें कुछ फैक्ट भी ऐड हुए होंगे और वो कौन से स्टेट में है वो भी ऐड हुआ होगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्या था कि भाई एक सिमलीपाल यूनिवर्सिटी है ओडिशा में, वो हो गया। वहाँ पे टूरिज्म का कोर्स चल रहा है, तो वहाँ पे कौन कौन आया अभी, एडमिशन किसका हुआ, ऑल इंडिया एग्जाम हुआ था, उसमें मनस का एडमिशन हुआ, देहांग दिबांग दो भाइयों का हुआ। मनस कहाँ का रहने वाला था, असम का, देहांग दिबांग दोनों अरुणाचल के थे। एक कंचन करके लड़की भी थी, ठीक है, जो लेडीज़ कोटा जो होता है कॉलेजेस में उसमें आई थी, ठीक है। और, और किसी का नाम अगर कंचन है तो पहले डिस्क्लेमर दे दे रहा हूँ, ठीक है, बुरा मत लगाना, ठीक है। और कुछ लोग यहाँ से साउथ इंडिया से आए थे, एक केरल से था, एक तम-, तमिलनाडु, एक कर्नाटक से था, और बाकी लोगों की, अ, डिटेल्स डिस्क्लोज नहीं की थी। अब उसके बाद उन लोगों का 1 ईयर का थियरी कोर्स हो जाता है, फाइनली फाइनल, फाइनल ईयर में प्रैक्टिकल होता है जिसमें इन भारत दर्शन करना होता है। तो सबसे पहले क्या सोचते हैं लोग, हम क्लॉकवाइज जाएंगे। क्लॉकवाइज गए, क्लॉकवाइज गए तो सबसे पहले क्या पड़ा है यहाँ पे, मैप याद रखना, ग्रेट निकोबार, वहाँ से घूम के गए gulf of Mannar. Gulf of Mannar कहाँ पड़ता है, तमिलनाडु में। ये ग्रेट निकोबार कहाँ पे पड़ेगा, निकोबार आइलैंड में, ठीक है। और गल्फ ऑफ मन्नार गए, थक गए थोड़ा। अब ये केरल वाला इन लोग का फ्रेंड था, वहाँ केरल में गए, क्या खाया इन लोगों ने, नारियल का पानी पिया और नारियल की मलाई खाई, तो अगस्त्य मलाई केरला में हो गया। गल्फ ऑफ मन्नार तमिलनाडु के आसपास है, मतलब बॉर्डर पे है। फिर वो बगल में नीलगिरी भी था, काफ़ी फेमस biosphere रिजर्व, ऊटी ऊटी घूम लिए वहाँ से नीलगिरी। अब बोलते चलो पैदल चलते चलते ही चलते हैं, ठीक है। तो कहाँ पहुँचे, शेषाचलम, चलते चलते पहुँचे शेषाचलम जो आंध्र प्रदेश में। अब फिर वहाँ पे क्या हुआ, एक दिन ऐड देख लिया, कुछ दिन तो गुजारो गुजरात में, ठीक है। तो उन लोगों को सोचा चलो गुजरात में चलते हैं, कच्छ। तो कच्छ गए, वहाँ पे काफ़ी गर्मी, काफ़ी इंटेंस हीट थी, तो इन लोग को हीट स्ट्रोक से बचने के लिए इन लोगों ने सोचा कहीं ठंडी जगह चलते हैं अब। तो अब गए वहाँ से कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश, ठीक है। अब हिमाचल प्रदेश गए, अब इतनी ठंड लगी कि भगवान याद है कि भाई भगवान बचा लो अब, वरना ठंडी से मर जाएंगे। तो नंदा देवी प्रकट हुई अचानक से, उन, उन लोग, उन्होंने बोला कि आओ हमारे यहाँ शरण लो उत्तराखंड में। नंदा देवी उत्तराखंड, कच्छ गुजरात और कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश, ठीक है। तो अब वहाँ से कुछ दिन करने के बाद अब जैसे ही पहुँचे पचमढ़ी, ये भी एक हिल स्टेशन है, पचमढ़ी भी एक हिल स्टेशन है, मैं बताना भूल गया, ठीक है। तो वहाँ से क्या हुआ, पहुँचे तो अचानक से कुछ की ऐसे थकान लगने की वजह से कमर में पेन होने लगा, ठीक है। तो अचर कमर अमरकंटक, ठीक है। तो ऐसे कभी आपको, आपको भी हुआ होगा, क-, कमर में दर्द होता है तो ऐसा लगता है कमर में कोई कांटे चुभ हो रहा है, ठीक है। तो अमरकंटक वहाँ, वहाँ भी देख लिए, ठीक है, वो भी एमपी में आ गया। अब उन लो-, उन लोगों ने क्या किया, थकान दूर करने के लिए आम पन्ना खाया, मतलब पन्ना, वो भी एमपी में आ गया। अब उसके बाद सीधा गए सुंदरबन, वहाँ पे बाघ वाघ के फोटो खींचे और वापस आ गए, मतलब एक हमारा पूरा क्लॉकवाइज हो गया, ठीक है। अब इतना तो हो गया इन लोगों का। अब फाइनल डे आया जब प्लेसमेंट था, तो इन लोगों की सबकी नौकरी लगी। प्लेसमेंट में क्या होता है, हम सबकी नौकरी लगती है, तो नौकरी, नौकरी से क्या है, नौकरेक। अब इन लोगों की नौकरी लगी कहाँ, मेघालय में।
तो इन लोग की फाइनली नौकरी लग गई सबकी मेघालय में, नौकरेक में। तो ये थी पूरी कहानी। तो हम इस पे इस तरह से याद कर सकते हैं कि सिमलीपाल उड़ीसा में है, उसके बाद मनस एक हुआ उसका असम में। और हाँ, मैं एक चीज़ बताना भूल गया, जो मनस, ये लोग सब अपने अपने घर से तो पहुंच तो गए, लेकिन बेचारा मनस था उसकी ट्रेन छूट गई। तो डिब्रूगढ़ से आने वाला था डायरेक्टली, लेकिन क्या हुआ उसको डिब्रूगढ़ से ट्रेन नहीं मिली तो डिब्रूगढ़ से साइखोवा होते हुए आना पड़ा, ठीक है। तो ये हमारे पहले, पहला था हमारा सिमलीपाल उड़ीसा, मनस असम, फिर उसके बाद डिब्रूगढ़ साइखोवा वो भी असम, ठीक है। और दिहांग दिबांग ये इन लोगों का भी हुआ था, अरुणाचल प्रदेश के थे। कंचनजंगा सिक्किम में आ गया, ठीक है। अब हम पहुंचते हैं गल्फ ऑफ, फिर ग्रेट निकोबार, फिर गल्फ ऑफ मन्नार घूमने गए, तमिलनाडु, केरला, अगस्त्यमलाई, फिर नीलगिरी, फिर वहाँ से चलते चलते कहाँ पहुँचे, शेषाचलम आंध्र प्रदेश, फिर टीवी का ऐड देखा, कहाँ पहुँचे, कच्छ गुजरात, फिर वहाँ से गर्मी लगी, कहाँ पहुँचे, हिमाचल प्रदेश कोल्ड डेजर्ट, ठीक है। और उसके बाद ठंडी लगी तो फिर कौन आया मदद करने, नंदा देवी आई उत्तराखंड में। फिर वहाँ से कहाँ पहुँचे, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में क्या है, अचर कमर, अमरकंटक, पन्ना और पचमढ़ी, ठीक है। और उसके बाद गए सुंदरबन, वहाँ बाघ वाघ के फोटो खींचे, फिर वापस आ गए। और उसके बाद उन लोग की नौकरी लगी लास्ट में, तो नौकरी, नौकरी कहाँ लगी, मेघालय में, नौकरेक, ठीक है। तो ये थी, इस तरह से हमें याद करना है। आशा करता हूँ आपको सबको याद रहेगा होगा। अब कुछ पॉइंट्स जो बीच में छूट गए, ये सुंदरबन है, यहाँ पे ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेल्टा है, ये, ये भी एक फैक्ट है, ठीक है। और दूसरा एक फैक्ट रहेगा था यहाँ पे जो मैं बताना चाहता था, कट, ये दिहांग दिबांग, दिहांग दिबांग के वहाँ से एक नदी निकलती है जो है लोहित रिवर, और लोहित रिवर है वो किसकी ट्रिब्यूटरी है, ब्रह्मपुत्रा की, ठीक है। वो अरुणाचल में एंटर, अरुणाचल से निकलती है लोहित रिवर। और दिहांग दिबांग, और वहाँ पे एक इंडिया का वन जीरो फिफ्थ नेशनल पार्क भी बना है, ठीक है, अभी हाल ही में, उसका नाम मुझे आपको बताना है, सॉरी ऐसा मैंने बता ही दिया, ठीक है। तो ये थी biosphere reserves की स्टोरी। अब एक बार प्रैक्टिस कीजिए, आपको भी अच्छे से याद रह जाएगा, ठीक है। फिर भी मैं एक बार फाइनल रिपीट कर देता हूँ। सिमलीपाल यूनिवर्सिटी ओडिशा में टूरिज्म का कोर्स करवाती है, उसमें किसका एडमिशन हुआ, मनस, दिहांग दिबांग और कंचन, और बाकी कुछ और भी लोग थे, ठीक है। अब बाकी सब लोग अपने अपने घर से आ गए, ठीक है। दिहांग दिबांग अरुणाचल के रहने वाले थे, कंचन कहाँ की थी, सिक्किम की थी, मनस असम का था, बाकी सब लोग अपने अपने घर से आ गए। मनस की ट्रेन छूट गई तो कहाँ से आया, डिब्रूगढ़ से नहीं आया, डिब्रूगढ़ से साइखोवा होते हुए फिर आया, फिर ये लोग वहाँ पे इनका प्रोजेक्ट हुआ फाइनल ईयर का, जो और भारत दर्शन। फिर वहाँ से ग्रेट निकोबार, ग्रेट निकोबार से गल्फ मन्नार गए तमिलनाडु। फिर उसके बाद कहाँ गए, केरल में गए फ्रेंड के वहाँ, नारियल पानी पिया, मलाई खाई, ठीक है। तो वहाँ से क्या है, अगस्त्य मलाई। फिर वहाँ से गए ऊटी घूमने, नीलगिरी, जो जिसका मैंने डिटेल मैंने शुरुआत में बता दी थी। फिर वहाँ से चलते चलते कहाँ पहुँचे, शेषाचलम, आंध्र प्रदेश। फिर उसके बाद वहाँ से ऐड देखा और कहाँ पहुँचे, कच्छ, गुजरात। फिर वहाँ से गर्मी लगी तो कहाँ पहुँचे, कोल्ड डेजर्ट, हिमाचल प्रदेश। फिर वहाँ से कौन आया मदद करने के लिए, नंदा देवी आई, उत्तराखंड। फिर वहाँ से आराम करके कहाँ गए, मध्य प्रदेश में पहुँचे। तो वहाँ क्या हुआ, कमर में मोच आ गई तो कांटे चुभने लगे कमर में, तो थोड़ी देर आराम किया, पन्ना वन्ना खाया। कहाँ पे, लेकिन जगह कौन सी थी, पचमढ़ी, ठीक है। फिर उसके बाद सुंदरबन गए, बाघ वाघ के फोटो खींचे, वापिस आए। और इन लोग की नौकरी कहाँ लगी, फिर फाइनल ये सब होने के बाद, फाइनल ईयर के बाद नौकरी लगी सबकी मेघालय। तो नौकरक, नौकरक है ये, वहाँ पे एक, ये कौन सी हिल है, मेघालय में है, तो ये कौन सी, गारो हिल का एक पार्ट है ये, एक दूसरा एक, एक फैक्ट बताना रह गया था। और कोल्ड डेजर्ट में एक नेशनल पार्क भी है जिसका नाम है पिन वैली नेशनल पार्क, ठीक है। तो ये कुछ डिटेल थी, होप आप सबको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अबाउट सेक्शन में जाके देखिए कि यहाँ इस चैनल पे मैं कौन से कौन से पेपर सॉल्यूशन करवाता हूँ, क्या करवाता हूँ, उसके चैनल के बारे में पूरी डिटेल आपको पता चल जाएगी। तो मिलते हैं कल एक अगले वीडियो के साथ, तब तक कीप स्टडिंग, स्टे फोकस्ड।